हेलो किसान भाइयों, स्वागत करते हैं आपका अपने इस नेक्स्ट वीडियो में। किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं उड़द, तिल्ली, मूंग, इन सब के खरपतवार नाशक के बारे में। जैसा कि आप जानते होंगे किसान भाई की उड़द और इन सब कोई भी फसल हो उसमें खरपतवार जो है उसकी पैदावार को कितना ज़्यादा कम कर देते हैं। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि जो है खरपतवार की वजह से पेड़ ही दब जाते हैं, जिनकी वजह से पैदावार लगभग ना के बराबर हो जाती है। और उड़द, तिल्ली और ये सब जो हैं इनमें मतलब इस समय बारिश का महीना होता है तो खरपतवार इतना ज़्यादा इनको घेर लेते हैं, तो इस वजह से हमें मतलब इन खरपतवार से बचाने के लिए कुछ ना कुछ तो उपाय करना पड़ेगा, जिसके लिए मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ आपके लिए। किसान भाइयों, उड़द में जो है देखिए, आप ये जो मैं बताने वाला हूँ ये दवाई आप आसानी से अपने आसपास के मार्केट से कहीं से अवेलेबल करा सकते हो। बहुत सारी दवाइयाँ आती हैं, लेकिन किसान भाई मैं जो यूज करता हूँ वही आपको बताता हूँ। तो ये किसान भाई जो ये दवाई है ये आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगी किसान भाई। इसका नाम जैसा कि आप देख रहे होंगे पैरासूट नाम है इसका, ठीक है किसान भाई। और ये जो है आपको तीन जो है इसमें आपको अलग-अलग तरीके की दवाइयाँ इस डिब्बे के अंदर निकलेंगी। ये एक लगभग एक एकड़ के लिए, एक हेक्टेयर के लिए दवाई है किसान भाई। ये डिब्बा जो है एक हेक्टेयर के। आपको मैं बता दूं ये मतलब इसका छिड़काव कैसे करना है। ये जो तीन अलग-अलग दवाई वैसे तो इसमें लिखी हैं, आपको बताने की किसी की ज़रूरत नहीं। जो पहला दिख रहा है बॉक्स आपको 750 एम एल का है, ये पूरा एक हेक्टेयर के लिए लगभग होगा। और दूसरा जो आपको ये दिख रहा है पैकेट वो दो ग्राम एक लीटर पानी में घोल कर आप एक लीटर पानी के लिए है। और जो तीसरा आपको दिख रहा है वन पॉइंट फाइव एम एल और एक लीटर में इसको आप घोल बना के आप डाल सकते हो। आपको डिब्बे में आसानी से दिखने, देखने को मिल जाएगा जो आप लाएंगे, ठीक है किसान भाई। तो ये, आ, ये दवाई बिल्कुल ही कारगर है, आप निसंकोच होकर इस दवाई का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आपका तिल्ली का फसल हो, उड़द का फसल हो, मूंग का फसल हो, इसमें आप आसानी से इसका छिड़काव करके आप इससे निजात पा सकते हैं। विश्वास मानिए भाई, इसको आप डाल के जो है आप अपने फसल में घास आप ख़त्म करेंगे तो उससे आपका पैदावार वो तो आप जाहिर सी बात है कि आपका पैदावार बढ़ेगा। तो किसान भाई उड़द के बारे में जैसे और जानकारियाँ मैं दे दूँ, जो किसान भाई नहीं जानते हैं आप शायद जानते ही होंगे, क्योंकि आ, ये आम बात है कि जून जुलाई, जून में लगभग इसकी बुआई की जाती है। और साथ में जो, जो अपने तराई क्षेत्र हैं उत्तर भारत के, खासकर यहीं ज़्यादातर उड़द की पैदावार की जाती है, उड़द की बुआई की जाती है। और साथ ही उड़द कितना एक बीघे में लगभग लग जाता है किसान भाई। लगभग तीन से चार किलो आप एक बीघे में उड़द बोते हैं और इसका जो है पैदावार अगर हम बताएँ तो लगभग आठ से दस क्विंटल असिंचित क्षेत्रों में जहाँ पर आप सिंचाई नहीं करते हैं और अगर अच्छे से पैदा हुआ तो किसान भाई, क्योंकि बारिश का समय होता है, काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। अगर आप इससे घास वास निकाल ले गए, समय से दवाई का छिड़काव कर दिया, क्योंकि कुछ लोग तो बोकर ही ऐसे ही छोड़ देते हैं, तो उसकी वजह से आपको ध्यान तो देना ही पड़ेगा। नहीं कुछ इलाके में ऐसा देखा जाता है कि उड़द का बुआई करके उसको खेत ऐसे ही छोड़ दिए, तो थोड़ा टेक एंड केयर फसलों को करना पड़ता है किसान भाई। तो इस वीडियो में किसान भाई इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में और हम बेहतरीन जानकारी लेकर आएंगे। धन्यवाद किसान भाई।